आज मैं शेयर करूंगी विप्ट क्रीम रेसिपी इसके लिए मैंने देख सकते हैं यहां पर लिया है यहां पर और यहां पर मैंने जो बावल यूज कर रही हो और मेरे बिटर का जो हैंडल जिसमें मैं बीट करूंगी बोव अर्फ ओवरनेट्र की ती फ्रीजर में और यहां पर मैंने अम्मुल हुए पिंग क्रीम को अर्फ पेल शॉष्व फ्रीजर में रखा था यहां पर इंस्ट्रक्शन में लिखा हुआ है कि इसको ऑबनेट्र टूल सेम्ट करेंग करना में पिर यूज करना है और इसमें 30% उब जोर मिलक है ग्रीन कलर का फ्रेश की मत लेना यहीं लेना नहीं तो नहीं बनेगा यह हम 250 ml का पैकर्ट यूज कर रहे हैं इसको अच्छे से हम हैंड बीटर के मदब से अच्छे से बीट करेंगे जिसमें हम क्रीम रखेंगे घर फाय कि पीट करना होता है तो यह दिसको में थोड़ी रिट करने के पाद इसका टेक्छ methode होने लगा है आप देख सकते हैं क्रीपोच से आने ही लगा है कि अब हम इसमें एड कर देंगे 1 कप मैं यहां प्रेड कर रहीं 1 कॉला शुगर आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़ादा कर सकते हैं यह क्योंकि इसमें शुगर नहीं रहता हुए विपिंग क्रीम में तो हमें शुगर एड़ करना पड़ता है और इसको फिर से अच्छे से बीट करेंगे जैसे कि इसका फ्लोइंग कंसिस्टनसी ना रहे क्रीम में करें दो अच्छे से बीट किया था देख सकते हैं इसका कॉस्टनसी ना अच्छे से बीट किया था देख सकते हैं इसका कंसिस्टनसी बिल्कुल भी वह फ्लोइंग में नहीं है नहीं किर रहा है इसका मतलब यह हमारा क्रीम जो रेडी हो चुका है और इसका वॉल्यूम भी बहुत ज्यादा बढ़ गया है हमने 250 ml लिया था और इसका वॉल्यूम दे सकते हैं और करीबन 4 टाइम ज्यादा हो चु कियो थेंक्स फर वाचिंग